जैसे कि लास्ट एपिसोड में देखे थे, मून की पड़ोसी उसको गिफ्ट में पैसे दे के बोलती है कि तुम्हें मेरा काम करना होगा, जो काम तुम्हारा हस्बैंड हमारे लिए करता था। मून उसके असिस्टेंट को देख के समझ जाती है कि चीफ माँ के ऊपर इसी का हाथ है। मून बोलती है, तुमने ही चीफ माँ को मरवाई हो ना, जब उसका केस होगा तो मैं सब कुछ बता दूंगी। यूनजे उसको धमकी देती है चा का और उसकी बेटी बॉम्ब का। तो मून जल्दी से जाके अपनी बेटी को पिकअप करती है स्कूल से और उसको समझाती है कुछ दिन के लिए अपनी दादी के पास रहना। यहाँ ऑफिसर बैक और दोजिन मिलके सीसीटीवी देखते हैं वो एरिया का जहाँ पर दोजिन पे हमला हुआ था। फिर उसमें कुछ गुंडे दिखते हैं जो ऑफिसर बैक के हिसाब से तेसु को लेकर जा रहे थे। वहाँ मून शिन को युंजो के बारे में सब बता देती है और बोलती भी है कि उसके बारे में और पता लगाने। फिर शिन बताती है चीफ माँ के मरने से एक दिन पहले दोजिन गया था उससे मिलने जेल में। फिर वो ऑफिस में जाके जियुनजे और जोजिन के बीच में कुछ कनेक्शन ढूंढती है बट नहीं मिलता। फिर उसको एक पार्सल आता है जिसमें वही पैसा और चा का मोबाइल फ़ोन में चा की घायल हुई फ़ोटो रहती है। ये देख के मून जाती है युनजे से सीधा बात करने। वो बोलती है चा के बदले तुम मेरा काम करो, इधर पैसे और लोगों का लिस्ट है किसको कितना देना है करके, ये काम करो फिर तुम्हारा हस्बैंड वापस आ जाएगा। बट मून रेडी नहीं रहती है तो वापस वो धमकी देती है कि फैसला तुम्हारे हाथ में है कि तुम डिसाइड करो चा जिंदा रहना चाहिए या नहीं। तो मून बोलती है ये काम करने से पहले मुझे कंफर्म करना है कि चा सही सलामत है या नहीं। फिर उसके आदमी मून को एक जंगल में ले जाते हैं चा से मिलाने, जहाँ मून युंजे के बारे में पूछती रहती है कि कौन है, क्यों कर रही है ऐसा। चा बस ये बोलता है उसके लिए काम मत करना, बस भाग जाओ यहाँ से। फिर मून तीन चार आदमियों को थोड़े थोड़े जाके पैसे देती है। फिर घर आके देखती है तो वो ओल्ड मैन को कहीं तो लेके जा रहे थे गाड़ी में। फिर जब मून बोलती है कि मैंने सारा काम कर दी तो उसका असिस्टेंट बोलता है कि घर पे इंतज़ार करो, इनाम मिलेगा। तभी चा के फ़ोन पे दोजिन का मैसेज आता है कि उसने चीफ माँ से कुछ सुना है, तो मून कॉल करती और बोलती है मिलने। इधर शीन अपने हस्बैंड के पास जाकर उससे गिमसिंग कंपनी के सारे फाइल ले लेती है। यहाँ दोजिन मून से मिलता है। फिर मून उसको चीफ माँ के बारे में बता देती है कि वो मर गया है और फिर उससे पूछती भी है कि तुम उसे मिलने क्यों गए थे। तो वो बोलता है कि मैं उसको ये बताने गया था कि चा जिंदा है, तो उसने मुझे कुछ इंटरेस्टिंग बताया था। मून के पूछने पर भी दोजिन नहीं बताता है कि क्या बताया था। फिर मून उसको बोलती है कि तुम्हें पैसे चाहिए तो मैं तुम्हें पैसे देती हूँ, चा को ढूंढना बंद कर दो। वो बोलता है कि क्या चा ने बोला है कि मैं पैसे के लिए काम करता हूँ, उसको बोल देना मुझे पैसे वैसे नहीं चाहिए, बस अपना प्रॉमिस पूरा करे। फिर वो जब जा रहा था तब मून को एहसास होता है कि उसके घर में जो घुसा था वो दोजिन ही था। तो उससे पूछती तुम्हें क्या चाहिए, मैं तुम्हारा भरोसा कैसे करूँ। तब जाकर दोजिन बताता है कि चा ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो मेरी बेटी को ढूंढ लेगा, इसलिए ही मैं उसके साथ काम कर रहा था। मून शॉक हो जाती है। फिर तभी यूनजे उसको मैसेज करती है एरसन केस का, जिसमें उसको कल्प्रिट को गुनहगार साबित करना है। फिर रात में जब वो केस के बारे में पढ़ रही थी तभी यूनजे उसको कॉल करके एक रिमाइंडर देती है कि अगर ये केस अच्छे से लड़ोगी तभी तुम्हारा हस्बैंड आएगा।
फिर ये दोनों केस के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये आग लगने वाला केस छः बार कल्पित पर लगाया है। इस बार एक लड़की जली है जिसका ट्रीटमेंट चल रहा है। हर बार सबूत ना होने की वजह से ही वो बच जाता था, बट इस बार सबूत मिला है, एक लाइटर पे उसके फिंगरप्रिंट मिले हैं एंड दूसरा विटनेस भी है। मून जाती है उस कल्पित से मिलने और उसे पूछती कि क्या तुम स्मोक करते हो? वो बोलता नहीं। तो वो जानबूझकर लाइटर गिराती है, वो उठा कर देता है। फिर वो बोलती है कि तुम स्मोक करते हो, याद रखना। फिर जाते टाइम शिन उसको रोक कर पूछती है कि तुम ऐसे कल्पित का साथ क्यों दे रही हो, जिसकी वजह से बहुत लोगों का नुकसान हुआ है। फिर उसको बच्चे की फ़ोटो भी दिखाती है जो बहुत बुरी तरह घायल थी। बट मून बेचारी धमकी की वजह से चुप बैठी थी। वो शीन को कुछ बताती भी नहीं है। फिर शीन उसको बताती जो फ़ाइल उसने अपने एक्स हस्बैंड से ली थी, उसमें उसको मालूम पड़ा है यूंजे को लोग डायरेक्टर जो के नाम से भी जानते हैं, जिसके बारे में दोजिन ने भी ज़िक्र किया था। एंड ये बहुत सारी कंपनियों में काम की है और पैसे की हेरा फेरी करने में एक्सपर्ट है। फिर उसको समझाती भी है कि ये सब कनेक्टेड है, इसलिए तुम उसकी धमकियों से मत डरो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर वो बोलती है कि कुछ ठीक नहीं होने वाला है, तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करूँगी करके। तो शिन गुस्से में बोल देती कि मैं पूरी कोशिश करूँगी उसको जेल में भेजने की, ताकि वो वापस से कभी आग ना लगा सके। फिर मून उसके सारे केस के बारे में पढ़ती रहती है, फिर उसकी मदर चा के मोबाइल पे कॉल करके चा को ढूंढती है, बट वो फ़ोन मून के पास रहता है। उसकी मदर को बात करते हुए उसका फादर सुन लेता है। इधर मून से मिलने ऑफिसर बैक आता है क्योंकि वो तेसु के नाम पे रजिस्टर्ड नंबर ट्रैक कर रहा है, बट वो फ़ोन तो मून के पास रहता है, इसलिए उसको मून पे शक होता है। तभी उसका फादर कॉल करके बोलता है, चा कहाँ है? फिर वो घर जाती है जहाँ उसका फादर बहुत गुस्सा करता है कि अगर सबको पता चल जाएगा कि चा ज़िंदा है तो कितनी बदनामी होगी, क्या सोचेंगे लोग। फिर मून बताती है कि चा किडनैप हो गया है, हो सकता है कि वो सही में मर भी जाए। फिर जब ये बताती है कि ये सब कुछ रिलेटेड उसी कंपनी से है तो उसका फादर जाता है ये ओल्ड मैन से मिलने और जाकर उसको बोलता है कि तुमने वादा किया था ना तुम मेरी फैमिली को नुकसान नहीं पहुंचाओगे, तो क्यों कर रहे हो ऐसा? मैंने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया, कितनी कुर्बानी दी है और तुम मेरे साथ ऐसा कर रहे हो। वो जोर जोर से हंसने लगता है। फिर मून जाती है कोर्ट में और बोलती है कि लाइटर पर जो फिंगरप्रिंट है वो प्रूफ नहीं कर सकते हैं क्योंकि कल्पित बीस साल से सिगरेट पीता आया है, इसलिए मैं विटनेस को बुलाना चाहूँगी। उसी गांव से विटनेस बुलाती है जिसको उसने पहले ही पैसा दे चुकी थी। वो बोलता है कि हाँ ये मेरे साथ ही सिगरेट पीता था, इसी वजह से उसको छोड़ देते हैं। फिर शीन मून को बोलती है कि क्या तुम इसी दिन के लिए अटॉर्नी बनना चाहती थी, कुछ दिन तक मुझसे बात नहीं करना और ना ही मुझसे मिलना। फिर उनसे आके उससे मुबारकबाद देती है और बोलती है तुम्हारा गिफ्ट रात में तुम्हारे पास आ जाएगा। फिर चार रात में आता है तो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं। फिर मून चा को लेकर जाती है अपनी बेटी से मिलाने और उसके फादर मदर से भी मिलाने के लिए। यहाँ ऑफिसर बैग को एक फैक्स आता है जिसमें लिखा होता है कि जो गुंडे तेसु को लेकर जा रहे थे वो तेसु नहीं चा है। इधर दो जिन उनके घर के बाहर रहता है। फिर पहले का दिखाता है जब वो चीफ माँ को बोलता है कि चा जिंदा है तो वो पूछता है कि डायरेक्टर जो को पता है क्या, उसको तो ज़रूर पता ही होगा। फिर जब दोजिन पूछता है कि डायरेक्टर जो कौन है तो वो बोलता है कि उसने ही मुझसे चा से मिलाई थी। यहाँ पर सारी फैमिली एक साथ मिलकर बहुत खुश थे। तभी मून को एक मैसेज आता है, वो जाकर देखती है जिसमें एक वीडियो रहता है जहाँ चा और उसकी मॉम तेसु को ज़बरदस्ती पिलाते रहते हैं शराब। ये देख के मून शौक रहती है। तभी युनजे उस कॉल करके उसे पूछती है कि कैसा लग रहा है मर्डरर की वाइफ बन के। एंड यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। आगे देखते हैं कि मून क्या करती है अपने किलर हस्बैंड का।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.